नमस्कार दोस्तों। दोस्तों, आपने एक कहावत तो सुनी होगी, आम के आम, गुठलियों के दाम। जी हाँ, आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं, क्योंकि भारत में ऐसे बहुत सारे जो है फल पाए जाते हैं जिनसे आप दो तरफा लाभ ले सकते हैं। आपने गुआवा यानी अमरूद के बारे में तो सुना होगा, इसकी बहुत सारी प्रजातियाँ होती हैं। आप यह भी जानते होंगे कि अमरूद के फल के बहुत सारे हेल्थ बेनिफिट्स होते हैं, लेकिन अमरूद के साथ साथ उसकी जो पत्तियाँ हैं, गुआवा लीव्स, उसके जो हेल्थ बेनिफिट्स हैं अमरूद से कहीं दो गुना ज़्यादा होते हैं। और अमरूद की पत्तियाँ अगर आप खाली पेट ज़्यादा नहीं सिर्फ एक हफ्ते तक खा लें तो आप चमत्कार देखने को आपको मिलेगा आपके हेल्थ में, आपके स्वास्थ्य में। तो दोस्तों आइए बात करते हैं अमरूद की पत्तियों के बारे में और उसके हेल्थ बेनिफिट्स के बारे में। आपको बता दें कि अमरूद की पत्तियाँ इतनी कारगर हैं कि आपके शरीर में किसी भी प्रकार की एलर्जी है, ये पत्तियाँ एंटी एलर्जिक होती हैं, एंटी डायबिटिक होती हैं। अगर आप मधुमेह, शुगर पेशेंट हैं तो उसके लिए अमरूद की पत्तियाँ बहुत ही कारगर उपाय हैं। अगर आपका कोलेस्ट्रॉल खराब और अच्छा कोलेस्ट्रॉल है, कोलेस्ट्रॉल की वजह से आपको समस्या हो रही है, तो अमरूद की पत्तियाँ कोलेस्ट्रॉल को भी कंट्रोल करती हैं। सबसे बड़ी बात तो ये है कि ये आपके बढ़ते वजन को कंट्रोल करती हैं। बहुत सारे लोग का वजन बढ़ जाता है, वजन बढ़ने से ढेर सारी समस्याएँ उत्पन्न होती हैं, हार्ट डिसीजेज उत्पन्न होती हैं। वजन बढ़ जाता है तो आपके शरीर में ज़्यादा से ज़्यादा कैपिलरीज बनती हैं, जिससे कि हार्ट को हर कैपिलरीज में ब्लड भेजना होता है तो हार्ट के ऊपर दबाव पड़ता है। तो ये जो है वेट लॉस को समझ लीजिए कि आपके शरीर में वजन को कम करते हैं। तो दोस्तों आपको बता दें कि अमरूद के फल से होने वाले स्वास्थ्य लाभों के बारे में तो आपने खूब सुना होगा, लेकिन क्या आप इसके पत्ते के औषधीय गुणों के बारे में जानते हैं? जी हाँ, आप अमरूद की पत्तियों को किसी भी तरह से कम ना समझें। इसके सेवन से कई सेहत संबंधी परेशानियां चुटकियों में दूर की जा सकती हैं। आज आपको मैं बता रहा हूं कि अमरूद के पत्तों को क्या-क्या औषधीय लाभ हैं और किस प्रकार आप इनका सेवन करेंगे तो आपको जो है फ़ायदा मिलेगा। अमरूद के पत्ते औषधीय गुणों से भरपूर होते हैं। इनका इस्तेमाल कई तरह के रोगों से लड़ने और स्वास्थ्य समस्याओं को ठीक करने के लिए किया जाता है। अमरूद की पत्तियां ऐसा हर्बल उपचार है जो शरीर को नुकसान पहुंचाए बिना ही आपको स्वास्थ्य लाभ देती हैं। इसमें एंटीऑक्सीडेंट, जीवाणुरोधी, जीवाणुरोधी और एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण होते हैं। साथ ही इन पत्तियों में मौजूद रसायन जैसे पॉलीफेनोल, कैरोटेनाइड, फ्लेवोनाइड और टैनिन विभिन्न बीमारियों के इलाज में बेहद प्रभावी हो सकते हैं। दोस्तों आपको बता दें कि अमरूद की पत्तियां आपके सेहत स्वास्थ्य के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद हैं। ये आपके बढ़ते वजन को घटाने में सहायक होती हैं। अमरूद के पत्तों में कई बायोएक्टिव कंपाउंड होते हैं जो आपके शरीर में कार्बोहाइड्रेट के अवशोषण को रोक सकते हैं। साथ ही ये शरीर में शुगर और कैलोरी की मात्रा को कम करते हैं, जिससे वजन को कम करने में मदद मिलती है। इसी के साथ दोस्तों, ये डायबिटीज़ में भी बहुत फ़ायदेमंद है। अमरूद की पत्तियों में मौजूद फेनोलिक यौगिक रक्त शर्करा को स्तर को नियंत्रित करने में मदद करता है। अमरूद के पत्तों के सेवन से लिपिड में भी कमी दर्ज की गई है। इसके सेवन से प्रोटीन ग्लाइकेशन को भी कम किया जा सकता है, यानी शरीर में मौजूद शुगर के स्तर को नियंत्रित किया जा सकता है। ऐसे में कहा जा सकता है कि अमरूद के पत्तों में एंटी डायबिटिक गुण होते हैं। अगली बात कोलेस्ट्रॉल की करते हैं। अमरूद के पत्तों के सेवन से प्लाज्मा कोलेस्ट्रॉल का स्तर कम होता है। इसमें मौजूद तत्व हाइपरग्लाइसीमिया यानी शुगर की उच्च मात्रा को भी कम करने में मदद करते हैं, जिससे कोलेस्ट्रॉल को रोकने में मदद मिलती है। इसके अलावा हाई कोलेस्ट्रॉल यानी हाइपर कोलेस्ट्रोलोमिया की वजह से होने वाले ऑक्सीडेंट स्ट्रेस को भी कम किया जा सकता है। इसके अलावा अमरूद के पत्तों में हाइपोलिडेमिक गुण भी होता है, जो शरीर में लिपिड की मात्रा को कम कर सकता है। अगर आपको डेंगू बुखार हो गया है तो अमरूद के पत्ते डेंगू के लिए भी लाभदायक माने जाते हैं। यह प्लेटलेट्स बढ़ाने में मदद करते हैं और रक्त स्राव से आपको बचाते हैं। दरअसल अमरूद के पत्तों के काढ़े में क्वेरसेटिन होता है, जो वायरस के दौरान एंजाइम एमआरएनए के गठन को रोकता है। ऐसे में डेंगू बुखार में अमरूद के पत्तों का सेवन फायदेमंद माना जाता है। डायरिया, अगर आपको डायरिया की प्रॉब्लम है तो अमरूद के पत्ते में डायरिया ठीक करने के गुण भी पाए जाते हैं। आपको बता दें कि डायरिया में अमरूद के पत्ते से निकला अर्क लाभदायक हो सकता है। यह ई कोली बैक्टीरिया की वजह से हुई दस्त की समस्या को खत्म करने के साथ ही इसमें होने वाले अन्य परेशानियों को भी नियंत्रित कर सकता है। इसका कारण इसमें मौजूद एंटी हेलमिंथिक गुण को माना जाता है, जो पेट से संबंधित सभी परेशानियों को खत्म करके हीमोग्लोबिन को बढ़ाने में मदद करता है। स्पर्म काउंट, अमरूद की पत्तियों की मदद से स्पर्म काउंट को भी बेहतर किया जा सकता है। साथ ही प्रजनन क्षमता को बढ़ाने में भी अमरूद के पत्तों को सक्षम माना गया है। अमरूद के पत्तों में मौजूद एंटीऑक्सीडेंट गुण शुक्राणु यानी स्पर्म विषाक्तता पर लाभकारी असर डालते हैं, जिससे पुरुषों की प्रजनन क्षमता को बेहतर करने में मदद मिलती है। घाव और इन्फेक्शन, अमरूद के पत्तों में मौजूद औषधीय गुणों की वजह से ये घाव को भरने में भी मदद कर सकते हैं। दरअसल इसमें मौजूद रोगाणुरोधी गुण घाव और स्किन इन्फेक्शन से संबंधित बैक्टीरिया से लड़ने में मदद करते हैं। इसके परिणामस्वरूप घाव को जल्दी भरने में मदद मिलती है। आपकी पाचन को सुधारे।
डाइजेशन को इम्प्रूव करें। अमरूद के पत्तों को पाचन तंत्र के लिए भी अच्छा माना जाता है। इसमें मौजूद एंटीबैक्टीरियल और एंटी माइक्रोबियल गतिविधि आपको रोगाणुओं और अन्य जीवाणुओं से बचाने में मदद करती है। अमरूद की पत्तियाँ ऐसी गैस्ट्रिक एंजाइमों को बनाती हैं जो पाचन की क्रिया में मदद करती हैं और शरीर में पोषक तत्वों में सुधार करती हैं। अमरूद के पत्ते गैस्ट्रिक अल्सर को कम करने में मदद कर सकते हैं। दरअसल अमरूद के पत्तों में मौजूद फ्लेवोनाइड्स गैस्ट्रिक पीएच को बढ़ाकर पेट में अल्सर को होने से बचाते हैं। अगर आपको ब्रोंकाइटिस है, अमरूद की पत्तियों का इस्तेमाल ब्रोंकाइटिस के लिए भी किया जाता है। दरअसल ब्रोंकाइटिस के दौरान श्वास नली में जलन और सूजन आ जाती है। ऐसे में अमरूद की पत्तियों में मौजूद एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण आपको अस्थमा के दौरे, खांसी व फंगस के कारण होने वाले रोगों के साथ ही ब्रोंकाइटिस से भी बचाते हैं। अमरूद की पत्तियों की चाय पीने से आपको बार बार खांसी नहीं आती, जिससे ब्रोंकाइटिस में कुछ आराम मिलता है। दांत दर्द, गले में खराश और मसूड़ों के लिए अमरूद के पत्तों में मौजूद एनाल्जेसिक, एंटी इन्फ्लेमेटरी और एंटी माइक्रोबियल गुणों की वजह से दांत दर्द को भी ठीक करने में मदद मिल सकती है। इसके अलावा बंद गले और जबड़े की सूजन में भी आराम आ सकता है। कैंसर, अमरूद के पत्तों में एंटी कैंसर गुण भी पाया जाता है। अगर आप नियमित रूप से 100 ग्राम अमरूद के पत्तों से बना काढ़ा पीते हैं तो पेट और फेफड़ों के कैंसर से बचा जा सकता है। इसके अलावा अमरूद के पत्ते से कैंसर के मरीजों में डीएनए और अन्य कोशिकाओं को क्षतिग्रस्त होने से बचाया जा सकता है। एलर्जी, अमरूद के पत्ते में एंटी एलर्जी गुण पाए जाते हैं। यह गुण शरीर में होने वाली एलर्जी को कम करने में मदद करता है। इसमें मौजूद एंटी एलर्जी गुण एंटी इन्फ्लेमेटरी साइटोकाइन को बनने से रोकता है। अब बात करते हैं कि त्वचा के लिए और बालों के लिए अमरूद के पत्ते के क्या फ़ायदे हैं। मुहासे और काले धब्बे धब्बे का उपचार। त्वचा पर होने वाले मुहासे और काले धब्बों से अक्सर लोग परेशान रहते हैं। इनसे छुटकारा पाने के लिए भी आप अमरूद के पत्तों का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसमें विटामिन सी पाया जाता है जो आपके चेहरे के दाग धब्बे यानी कि हाइपर पिगमेंटेशन को दूर करता है। साथ ही इसमें मौजूद एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण आपके मुहासों को ठीक करते हैं। अब बात करते हैं इसका इस्तेमाल कैसे करना है। अमरूद के 10 से 12 पत्तों को पानी की कुछ बूंदों के साथ ब्लेंडर में पीस लें। अब इस पेस्ट को आप अपने चेहरे पर लगा लें। पेस्ट के सूखने के बाद इसे धो लें। आप रोजाना इस प्रक्रिया को दोहरा सकते हैं। खुजली, इन्फेक्शन होने पर त्वचा पर खुजली होने लगती है। वहीं हम आपको बता दें कि अमरूद के पत्तों में एंटी इन्फेक्टिव प्रभाव होते हैं जो इन्फेक्शन को होने से रोकने में मदद कर सकते हैं। ऐसे में इसके लेप के इस्तेमाल से आपको त्वचा पर होने वाली खुजली से राहत मिल सकती है। इस्तेमाल कैसे करें? आप आवश्यकता अनुसार अमरूद के पत्तों को पानी के साथ महीन पीस लें। इसका लेप तैयार होने के बाद इसे खुजली से प्रभावित जगहों पर लगाएं। खुजली ठीक न होने तक इस प्रक्रिया को दोहरा सकते हैं। एंटी एजिंग गुण भी पाए जाते हैं अमरूद के पत्तों में। अमरूद के पत्तों को स्किन टॉनिक के रूप में इस्तेमाल किया जाता है। यह त्वचा संबंधी परेशानियों से छुटकारा दिलाने में मदद करता है।
इसमें ज़्यादा मात्रा में एंटीऑक्सीडेंट पाए जाते हैं। ये मुक्त कणों से आपकी त्वचा को बचाते हैं, जो आपकी त्वचा पर समय से पहले झुर्रियाँ आने का कारण बनते हैं। साथ ही इसमें विटामिन सी भी होता है, जो त्वचा पर एंटी एजिंग की तरह काम करता है। अब बात आती है कि इस्तेमाल कैसे करें। सबसे पहले इसका पेस्ट बनाने के लिए एक जार में अमरूद के मुट्ठी भर पत्ते और पानी डाल लें। अब इसे एक ब्लेंडर में डालकर पीस लें। आप इस पेस्ट को रोज़ाना अपने चेहरे पर लगा सकते हैं। इसके अलावा आप इसे फेस टोनर के रूप में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। आप अमरूद के पत्तों को उबालकर काढ़ा भी बना सकते हैं। इसके ठंडा होने के बाद रुई की मदद से इसे चेहरे पर लगा लें। कुछ समय के बाद चेहरे को साफ कर लें। ब्लैक हेड्स, अगर आपके चेहरे के ब्लैक हेड्स को हटाने के लिए भी अमरूद के पत्तों का इस्तेमाल कर सकते हैं। अमरूद के पत्तों को दरदरा पीसकर इसके, इसके पेस्ट से स्क्रब किया जा सकता है। अमरूद के पत्तों और थोड़े से पानी को ब्लेंडर में डालकर पीस लें। इसे इस कदर पीसें कि यह दरदरा रहे। अब आप इसे सुबह और शाम चेहरे पर स्क्रब कर सकते हैं। झड़ते बालों के लिए माना जाता है कि झड़ते बालों के लिए भी अमरूद के पत्ते असरदार साबित हो सकते हैं। कई लोग इसके काढ़े का इस्तेमाल बालों को बढ़ाने के लिए करते हैं। यहाँ तक कि कुछ उत्पादों में भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। अमरूद के पत्तों को पानी में उबालकर काढ़ा तैयार कर लें। इस काढ़े को छानकर आप बालों की मालिश करें। इसके अलावा आप काढ़े से बालों को धो भी सकते हैं। अमरूद के पत्तों के फायदे के बारे में कुछ और भी चीज़ें हैं कि क्या-क्या इसके अंदर कौन-कौन से पौष्टिक तत्व पाए जाते हैं, इसके बारे में भी जान लीजिए। Carbohydrate seven M G, starch six point three M G, protein sixteen point eight M G, amino acid eight M G, vitamin C one hundred zero, one hundred three point zero M G, vitamin B fourteen point eight M G, calcium one sixty six M G, iron thirteen point five M G, magnesium forty four hundred forty M G, phosphorus three hundred sixty M G और पोटेशियम four hundred seventeen M G पाया जाता है। अब अमरूद के पत्तों का उपयोग कैसे करें? अमरूद के पत्ते का इस्तेमाल आप त्वचा और स्वास्थ्य के लिए कर सकते हैं। आपको पहले भी मैं बता चुका हूं कि आपको इसका इस्तेमाल कैसे करना है। अमरूद के पत्ते का आप काढ़ा बनाकर पी सकते हैं। अमरूद का प्रयोग चाय बनाने के लिए किया जा सकता है। अमरूद के पत्तों को आप पेस्ट बनाकर त्वचा में लगा सकते हैं। अमरूद के पत्ते के पेस्ट को तेल में मिलाकर आप इस्तेमाल कर सकते हैं। अमरूद के पत्तों को पकाने के बाद ठंडा करके फेस टॉनिक के रूप में इस्तेमाल किया जा सकता है। आप इस, इसका इस्तेमाल किसी भी वक्त कर सकते हैं। आप चाहें तो सुबह सुबह उठ करके मंजन करने के बाद अमरूद की दो तीन पत्तियां आप खाली पेट चबा सकते हैं। अब बात करते हैं दोस्तों की जितनी भी जो है आयुर्वेदिक औषधियाँ हैं जिनके बहुत सारे जो है औषधीय लाभ हैं, अगर आप उनका गलत ढंग से उपयोग करते हैं तो वो आपको कुछ साइड इफ़ेक्ट भी डाल सकते हैं। तो अमरूद के पत्ते के कुछ साइड इफ़ेक्ट भी हो सकते हैं, जैसे कि अमरूद के पत्तों में भरपूर औषधीय गुण होने की वजह से इसके नुकसान काफ़ी कम है। बस ध्यान रखें कि आप इसका सेवन अत्यधिक मात्रा में ना करें, क्योंकि अधिक मात्रा में हर किसी चीज़ की सेवन हानिकारक होता है, चाहे एलोपैथिक हो, चाहे होम्योपैथिक हो, चाहे आयुर्वेदिक हो। अगर आप ज़रूरत से ज़्यादा सेवन करेंगे तो कहीं ना कहीं वो नुकसान करेगा। अमरूद के पत्तों में हाइपोग्लाइसेमिक प्रभाव होता है, जो उच्च रक्तचाप के स्तर को कम करने में मदद करता है। ऐसे में इसके अधिक सेवन से आपका रक्तचाप ज़रूरत से ज़्यादा कम हो सकता है और आपको कमजोरी महसूस हो सकती है। गर्भवती स्त्रियाँ इसका सेवन कर सकती हैं या नहीं, यह स्पष्ट नहीं है, इसलिए गर्भवतियों को इसके सेवन से पहले डॉक्टर की सलाह ज़रूर लेनी चाहिए। तो दोस्तों, आपने देखा, अमरूद तो सभी खाते हैं, अमरूद तो सभी को पसंद है। ये एक ऐसा फल है जो जो है, फल में तो बहुत सारे लाभकारी गुण हैं ही हैं, पाचन तंत्र को सुधारता ही सुधारता है, लेकिन इसकी पत्तियों में उससे कहीं दोगुने फायदे हैं। तो अमरूद की पत्तियाँ आपको हर जगह पर प्राप्त हो जाएंगी, आप इसका ज़रूर इस्तेमाल करिए। एक बार इस्तेमाल करके देखिए, आपको स्वास्थ्य लाभ मिले तो आप इसका इस्तेमाल बार-बार करिए। तो दोस्तों, आशा करता हूं कि मेरा यह वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दीजिएगा, ताकि हमारी हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको प्राप्त होता रहे। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में कुछ और आवश्यक बातें लेकर। तब तक के लिए नमस्कार।